वहीं आज देश की राजधानी दिल्ली में देश के सबसे पुराने राजनीतिक दल कांग्रेस की सबसे बड़ी बैठक होने जा रही है। हर किसी की नजरें इस बैठक पर टिकी है। कांग्रेस में सीडब्ल्यूसी की बैठक से ठीक पहले एक बार फिर से अध्यक्ष पद को लेकर उहापोह की स्थिति उत्पन्न हो गई है। पार्टी में जोड़ तोड़ कर रही आमूलचूल परिवर्तन की मांग के बीच अंतरिम अध्यक्ष sonia gandhi ने कहा कि अध्यक्ष पद पर एक साल का कार्यकाल पूरा कर चुकी हैं। अब कांग्रेस के नेता अपना नया अध्यक्ष चुन लें। सोनिया के इस बयान के बाद हालात फिर से कमोबेश वैसे ही बन गए जैसे आज से एक साल पहले बने हुए थे। तब राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था, लेकिन अब और भी हालात अलग हैं। तब राहुल गांधी ने 2019 की चुनावी हार की जिम्मेदारी लेते हुए अध्यक्ष पद छोड़ा था। sonia gandhi ने बड़े परिवर्तन को लेकर उठ रही मांग के कारण पद छोड़ने की बात कही। आपको बता दें कि कांग्रेस के 23 बड़े नेताओं ने sonia gandhi को लिखी चिट्ठी में ऊपर से लेकर नीचे तक बड़े परिवर्तन की मांग की थी। सोनिया को लिखी चिट्ठी में नेताओं ने ये सवाल भी उठाए थे। इस चिट्ठी पर जिन नेताओं ने हस्ताक्षर किए हैं उनमें 5 पूर्व मुख्यमंत्री और कार्यकारिणी के कई सदस्य भी शामिल हैं।